Hey friends, this is Anshul. आज हम बात करने वाले हैं one nation one gas grid के बारे में। गाइस, हमारा बेसिक कॉन्सेप्ट है इस टॉपिक से कि हमारे देश में जितनी भी गैस पाइपलाइंस है प्रेजेंट में या आगे चल के लगने वाली हैं, उनको अपने देश में जितनी भी पाइपलाइंस हैं उनको आपस में इंटरकनेक्टेड कर दिया जाए, जोड़ दिया जाए, ताकि आगे चल के हमें कोई भी दिक्कत ना हो सके। या जहाँ पर नहीं है पाइपलाइंस वहाँ पर और नई पाइपलाइंस लगाई जाएँ और उनको आपस में एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड कर दिया जाए सिर्फ हमारे देश के अंदर। गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, आप मुझे इंस्टाग्राम पे जाके फॉलो कर लीजिए, वहां पर आपको नई वीडियो के सारे अपडेट मिल जाएंगे। गाइस, इंस्टाग्राम पे फॉलो करने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में जाइए और वहां पर लिंक पे क्लिक कर दीजिए, आप डायरेक्टली मेरे अकाउंट में पहुंच जाएंगे। और फॉलो करना मत भूलिएगा, आपको नई वीडियो की अपडेट्स मिलती रहेंगी वहाँ पर। गाइस, हमारे देश में अभी प्रेजेंट में 17,500 किलोमीटर्स की gas pipeline प्रेजेंट में है हमारे इंडिया में, जहां भी बिछी हुई है। और हमारा मिशन है कि इसे आगे एक्सटेंड करके आगे और जगह लगा के इसे हमें 34,500 किलोमीटर्स तक लेके जाना है। यह भी हमारा प्रेजेंट का मिशन है और इसे आपस में इंटरकनेक्टेड करना है। लेकिन दिक्कत क्या होती है कि हमारे देश में अवेयरनेस नहीं है, हमारे देश में इतनी जागरूकता नहीं है इस टॉपिक के बारे में, ना कोई इसको सीरियसली ले रहा है जितना ये इम्पोर्टेंस रखता है हमारे देश के लिए और हमारी जीडीपी की ग्रोथ के लिए। क्योंकि लोगों को लगता है कि आने वाले 20 से 30 सालों में हमारा जो जितना भी सर्कल है, हम जितना भी डिपेंडेंट हैं इन सब चीज़ों में, इनसे हट के हम रिन्यूएबल एनर्जी में जाएं, हम सोलर एनर्जी में चले जाएंगे, हम इन चीज़ों को बिल्कुल ही छोड़ देंगे। लेकिन इसका जो फासला है 20 से 30 साल 40 साल का, जितने में हम इसको ट्रांसफ़र होने के लिए टाइम लगे, इतने में हम बहुत ज़्यादा अपने देश को नुकसान दे जाएंगे। इसीलिए हमारे देश के लिए one nation one gas grid का प्रोजेक्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है। जो इंडिया ने पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट किया था, उसमें इंडिया ने कहा था कि हम आगे आगे आने वाले सालों में 33 से 34% का जो एमिशन है ग्रीन हाउस का वो रोक देंगे, क्योंकि अमेरिका और चाइना के बाद इंडिया सबसे ज़्यादा ग्रीन हाउस गैस का एमिशन करता है। और इसकी वजह से हम ग्लोबल लेवल में हमारी जो इंडिया की रैंक है वो भी धीरे धीरे घटने लगती है। इसलिए हमें हमें इस टॉपिक पे और ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। गाइस, इन गैस पाइपलाइंस के अंदर नेचुरल गैस होती है और नेचुरल गैस में भी मेनली मीथेन होती है और छोटी मोटे अमाउंट में दूसरी दो चार गैसेज होती हैं। लेकिन हमें नेचुरल गैस को ही सबसे ज़्यादा क्लीनेस्ट फ्यूल पूरे अर्थ में माना जाता है, इसलिए क्योंकि इसका जो आउटपुट होता है वो बहुत ही हार्मफुल नहीं होता है हमारे एटमॉस्फेयर के लिए। क्योंकि जब मीथेन का कंबशन होता है तो इसके आउटपुट में कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर निकलता है। कार्बन डाइऑक्साइड इतनी ज़्यादा हार्मफुल नहीं है हमारे नेचर के लिए, और जो छोटे मोटे अमाउंट में एटमॉस्फेयर में जाती है वो इतना ज़्यादा हार्मफुल नहीं होती, तो इसीलिए इसको सबसे ज़्यादा क्लीनेस्ट फ्यूल माना जाता है। लोग मेनली सोचते होंगे कि गैस पाइपलाइन का हम इसलिए यूज़ कर रहे हैं क्योंकि जो लाल सिलेंडर होते हैं इनको इधर से उधर ले जाने में ट्रांसपोर्टेशन में बहुत ज़्यादा खर्चा होता है, तो इसे हटा के gas pipeline सब जगह बिछा दो, लेकिन ऐसा नहीं होता। नेचुरल गैस है तो ये जगह जगह पर सिर्फ कुकिंग को छोड़ के और भी कई सारी जगह पे यूज़ होगी। हमारे भारत में सबसे ज़्यादा खाद बनाने के लिए यूज़ होती है नेचुरल गैस का यूज़ है। कई सारे सेक्टर में यूज़ होता है, लेकिन मेनली खाद बनाने के लिए यूज़ होता है, प्लास्टिक बनाने के लिए यूज़ होता है। इलेक्ट्रिसिटी में हमारे भारत में उतना ज़्यादा उत्पादन नहीं होता नेचुरल गैस से। सबसे ज़्यादा उत्पादन हमारे भारत में इलेक्ट्रिसिटी का कोयले से होता है, कोयले से सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है। उसके बाद ऑर्गेनिक जो केमिकल्स बनाए जाते हैं वो भी नेचुरल गैस से बनाए जाते हैं। उसके बाद कुकिंग का तो आप जानते ही होंगे, सब जानते हैं कुकिंग का सबसे ज़्यादा यूज़ होता है। फैक्ट्रीज़ में, इंडस्ट्रीज़ में हीटिंग पर्पस के लिए नेचुरल गैस का यूज़ होता है और इसका यूज़ होता है। आपने जो दिल्ली में सीएनजी वाले ऑटो देखे होंगे और भी कई सारे जगह होते हैं, उनमें भी नेचुरल गैस का ही यूज़ होता है। गाइस, हमारे देश में नई पाइपलाइंस बनाने का एक बहुत ही इम्पोर्टेंट रीज़न ये भी है कि जो हमारे पुराने जो रिसोर्सेस हैं, नेचुरल रिसोर्सेस हैं देश को चलाने के लिए, उन पे जो भार आ रहा है उनको थोड़ा सा लोड को कम करके इन पे डाइवर्ट कर दिया जाए और जो पुरानी पाइपलाइंस उन पे जो लोड आ रहा है उनको लोड कम करने के लिए इन पे डाइवर्ट कर दिया जाए। ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रीज़न है नई पाइपलाइंस बनाने का और उनको इंटरकनेक्टेड करने का। गाइस, अभी प्रेजेंट में जो हमारे देश में 17,500 किलोमीटर्स की gas pipeline है उसको आगे एक्सटेंड करने के लिए हमारे गवर्नमेंट बहुत सारे स्टेप ले रही है। जैसे कि बहुत सारे जो प्रोजेक्ट है वो प्रपोज किए गए हैं गवर्नमेंट के द्वारा और कई सारे रीजनल प्रोजेक्ट्स है जो कि अंडर कंस्ट्रक्शन आप कह सकते हैं। इसके लिए एक गवर्नमेंट ने एक बहुत ही बड़ा अमाउंट प्रपोज किया है जो कि इस पे इन्वेस्ट होगा, जो है सिक्सटी बिलियन डॉलर, साठ बिलियन डॉलर का अमाउंट इस पे हम कंस्ट्रक्शन पे इसके इन्वेस्ट करने वाले हैं। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इस पे बहुत ज़्यादा काम कर रही है, इसलिए क्योंकि हमारे लिए gas pipeline उतनी ही ज़रूरी है क्योंकि हमारे लिए पॉल्यू हमें अपने ग्लोबल लेवल का जो मेंटेनेंस है, हमारे इंडिया की जो छवि है उसको भी बना के रखना है और अपने जो देश की ग्रोथ है, जीडीपी की जो ग्रोथ है उसे भी एक साथ देखना पड़ेगा। उसके लिए इन सब चीज़ों में gas pipeline एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हमारे भारत के लिए। गाइस, अब हम एक एक करके देखेंगे कि कौन से नए पाइपलाइंस इंडिया में लग रहे हैं, कौन से अंडर कंस्ट्रक्शन है और कौन सा एरिया इंडिया का बसता है जहां पर हम एडवाइस कर सकते हैं गवर्नमेंट को कि इस जगह पे थोड़ी और नई पाइपलाइंस लगी जानी चाहिए नेचुरल गैस की।
फ्रेंड्स, आपको अभी इंडिया का मैप दिख रहा है स्क्रीन में। इसमें आप देखेंगे इंडिया के मैप में कई सारी लाइनिंग्स बनी हुई हैं। ये लाइनिंग्स हमारी gas pipeline को डिनोट करती हैं। और आप थोड़ा और गौर से देखेंगे तो इसमें आप देखेंगे कुछ डार्क लाइंस है और कुछ डॉटेड लाइंस है। जो डार्क लाइंस है वो ये डिनोट करती हैं कि कंस्ट्रक्टेड लाइन है, पहले से बनी हुई लाइन है और वर्क कर रही हैं। और जो डॉटेड लाइंस है वो अंडर कंस्ट्रक्शन लाइन है, इसका मतलब अंडर कंस्ट्रक्शन बनने वाली हैं या तो अभी बन रही हैं, काम इनका शुरू नहीं हुआ और गाइस, जो gas pipeline होती है उनका मेन गोल होता है कि जहाँ पर भी गैस की डिमांड है उसे सप्लाई से जोड़ देना और गैस को ट्रांसफ़र करने का या इधर से उधर ले जाने के लिए सबसे अच्छा जो नेटवर्क होता है वो होता है gas pipeline का। इसके बाद आप देखिए कि जितनी भी कंस्ट्रक्टेड लाइंस हैं ये गुजरात और महाराष्ट्र के रीजन में ही है। गुजरात, महाराष्ट्र, थोड़ा सा मध्य प्रदेश और थोड़ा सा यूपी और दिल्ली, इसी रीजन में है सारी कंस्ट्रक्टेड लाइंस। और आप अंडर कंस्ट्रक्शन लाइन देखेंगे तो वो अभी अभी साउथ इंडिया में गई हैं और आसाम में तो सिर्फ एक ही लाइन है। तो हम देखेंगे कि जो अभी तक का हमारा नेटवर्क था वो ज़्यादा अच्छा नहीं था, लेकिन अब जो सरकार भी इन चीज़ों को प्रमोट कर रही है क्योंकि उनको समझ में आ गया कि जब तक हम gas pipeline का हमारे इंडिया में अच्छा नेटवर्क नहीं होगा तो हमारे लिए एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी। तो इस आ, हमारे देश में अच्छी तरीके से gas pipeline तो बहुत सारी है, लेकिन इनको अच्छी तरीके से इंटरकनेक्टेड करना, एक दूसरे से जोड़ना, ये काम करेगा one nation one gas grid की मदद से, और जिसको गवर्नमेंट भी और प्रमोट कर रही है। गाइस, जो हमारी सबसे पहली पाइपलाइन है वो है Jagdishpura Haldia Bhokra Dhamra pipeline project. Guys, आप मैप में देखिए, जगदीशपुर हमारा यूपी में पड़ता है। उसके बाद ये पाइपलाइन हमारी गई है गया और हल्दिया, ये तीन सेंटर से मिली हुई है। उसके बाद जो धामरा है वो वेस्ट बंगाल में ही एक पोर्ट है। यहाँ पर जहाँ ये मैं एंड हो रही है पाइपलाइन, यहीं पर ही एक पोर्ट है जहाँ से ये कनेक्ट होके जगदीशपुरा तक गई है पूरी पाइपलाइन। गाइस, इसे मैं बता दूं, gas authority of India limited construct कर रही है। गाइस, जो नेक्स्ट पाइपलाइन है उसका नाम है गुवाहाटी पाइपलाइन प्रोजेक्ट। गाइस, इस पाइपलाइन को पिछली वाली जो पहली पाइपलाइन थी जगदीशपुर हल्दिया पाइपलाइन, इससे ही इंटरकनेक्टेड किया गया है। आप यहाँ पर देखेंगे जो गया है, गया के पास से ही ये इंटरकनेक्टेड है और ये पटना से होते हुए गुवाहाटी तक गई हुई है ये पाइपलाइन। इस पाइपलाइन से हम ये हमारी नॉर्थ ईस्ट रीजन की सबसे पहली पाइपलाइन होगी और इसकी वजह से जो नॉर्थ ईस्ट रीजन के लोग कहते थे कि सरकार ज़्यादातर यहाँ इस रीजन पे ध्यान नहीं देते, नॉर्थ ईस्ट रीजन को काफ़ी बार कहते थे इग्नोर किया जाता है, तो उससे भी थोड़ा सा नॉर्थ ईस्ट रीजन को हमारे इंडिया के लिए प्रेफरेंस मिलेगा। गाइस, जो नेक्स्ट पाइपलाइन है उसका नाम है Kochi Koottanad Bangalore Mangalore pipeline project. Guys, आप देखेंगे कोची पड़ता है केरला में यहाँ पर, और जो इसकी पाइपलाइन है वो गई हुई है आगे बेंगलोर तक। यहाँ पर देखिए आप, ये है बेंगलोर।
ये है बेंगलोर और समहाउ बेंगलोर से कनेक्टेड है ये मैंगलोर तक। तो ये आधा बीच से चली गई है मैंगलोर तक। और ये वाली जो पाइपलाइन है ये सेकंड फेज़ है और इसका जो फर्स्ट फेज़ था वो पहले कंप्लीट हो चुका था। आप देखेंगे कोची के पास यहाँ पर टर्मिनल भी है, पोर्ट है एक, जिसका नाम है L N G C Kochi terminal port, जहाँ से हमारी gas pipeline की सप्लाई होने वाली है। गाइस जो हमारी नेक्स्ट पाइपलाइन है वो है हमारी Ennore Tiruvallur Bangalore Nagapattinam Madurai Tuticorin natural gas pipeline. इस gas pipeline को इंडियन ऑयल कंस्ट्रक्ट कर रहा है और आप देख लीजिए मैप में हमें साफ साफ समझ में आ जाएगा। जो हमारा एन्नोर है वो चेन्नई के पास का एक पोर्ट है और यहाँ पर आपको मेजर सिटीज़ मिल जाएंगी, मदुराई मिल जाएंगी, ट्यूटिकोरिन मिल जाएगा और इसका एक हाफ पार्ट बेंगलोर को भी कनेक्ट कर रहा है यहाँ पर, क्योंकि बेंगलोर एक मेजर सिटी है जहाँ पर कंजम्पशन हब है, इसीलिए ये जो इससे पहली वाली पाइपलाइन बताई थी वो भी बेंगलोर से ही होते हुए गई थी। गाइस आप देखेंगे कि जितनी भी अभी हमारी प्रेजेंट में कंस्ट्रक्ट हो चुकी हैं पाइपलाइंस वो हमारे गुजरात और महाराष्ट्र के रीजन में ही डोमिनेट करती हैं। इन्हीं रीजन में ज़्यादातर gas pipeline है और मेजर पोर्ट्स भी यहाँ पर हैं, तो यहाँ पर एक और रीज़न है ज़्यादा पाइपलाइन होने का। लेकिन हमारी गवर्नमेंट का ज़्यादातर यहाँ पर फोकस है कि साउथ इंडिया में और नॉर्थ ईस्ट इंडिया के रीजन में ज़्यादा से ज़्यादा gas pipeline लगाई जाएं ताकि यहाँ का डेवलपमेंट तुरंत जल्दी हो सके। अभी मेजर में यहीं पर एरिया में ज़्यादातर गवर्नमेंट का फोकस रहेगा।
Guys, ministry of petroleum and natural gas ने एक नई पॉलिसी लागू की है जिसका नाम है नेचुरल गैस डिस्ट्रीब्यूशन पॉलिसी। इसके तहत राज्य सरकारों को कहा गया है कि आप अपने राज्य के अंदर एक नई gas pipeline का नेटवर्क क्रिएट करिए, जिसके तहत घर में, हर घर में gas pipeline पहुंचाई जा सके और जो गैस सिलेंडर ले जाने का, आने जाने का बार बार का खर्चा होता है वो बच जाएगा। और उसके साथ इसका और काम है कि जो पाइपलाइन होंगी वो जो गैस पंप होते हैं, जिससे जो ऑटो रिक्शा होते हैं गैस वाले वो भरते हैं, डायरेक्टली गैस पंप तक पाइपलाइन पहुंचाई जा सकती है, तो जो गैस लाने ले जाने का खर्चा होता है वो भी बच जाएगा।
गाइस इस पॉलिसी की वजह से जितने भी गैस ड्राइवन व्हीकल्स होते हैं, मतलब कि जितने भी गैस से चलने वाले व्हीकल्स होते हैं, उनको टैक्स में, रोड टैक्स में और वैल्यू एडेड टैक्स में काफ़ी छूट मिलने वाली है इस पॉलिसी की वजह से, जिसकी वजह से ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस बढ़ेगा।
गाइस इस पॉलिसी के तहत जितने भी गैस डीलर्स होते हैं, गैस प्रोड्यूसर्स होते हैं, उनको ये छूट होगी कि वो खुद का गैस का मार्केट का प्राइस डिसाइड कर सके। अभी तक क्या होता था, जितने भी जाइंट्स होते थे, रशिया का मार्केट और अमेरिका के मार्केट, वहाँ के मार्केट के हिसाब से इंडिया का गैस का प्राइस डिसाइड होता था। लेकिन अब इस पॉलिसी की वजह से इंडिया खुद अपने यहाँ गैस का प्राइस डिसाइड कर सकता है। ये हमारे लिए आत्मनिर्भर बनने के लिए एक बड़ा कदम होने वाला है। गाइस, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।